भोजपूरी में एक कहावत है, पुरानी है लेकिन जारखन की मजूदा सियासी हालात में कॉंग्रेस की भूमिका पर फिट बैठती है कहते हैं कि सब बत्वा भूज गैनी लेकिन खुटवा ओजे गालब कहावत का सिधा सिधा मतलब है, सब जानते बूजते हुए भी वही करना जो आपका मूड और मिजाज कहता है चाही ये करने में धिटाही की हदे ही पार हो जाए, चाहे आपकी करनी से शर्मिन्दगी भी शर्मा जाए चाहे आपके फैसले से निरलचपना भी पनाहे मागे चंपई सरकार के गठन के बाद मंत्री मंडल विस्तार पर कॉंग्रेस ने जैसा फैसला लिया है उस पर तो ये कहावत भी फिट बैठेगी कि कुन्बा लूटे तो लूटे लेकिन फुटानी ना घटे ऐसा ही नहीं होता तो भला बारा विधायकों की नराजगी के बाद भी शीर्स नेत्रित इस बात पर क्यों अड़ा रहता कि हमारे प्यारे दुलारे सितारे बनना बादल और रामेश्वर ही बने रहेंगे मतलब पाटी के सत्रा में से बारा विधायक का रहे हैं कि हुजूर इनको और मौका नहीं दीजे फैसले पर थोड़ा पुनरवचार कीजे लेकिन नहीं प्रभारी और अध्यक्ष तो वही नारा बार बार धोरा रहे हैं हम सब का एक ही कहना हमारे चहेते रामेश्वर बादल और बनना मतलब ऐसे एक तरफा इश्खी ऐसी बेतर मिसाल और क्या ही होगा ऐसा भी नहीं है कि विधायक पहली बार नाराज है पिछले तीन साल में विधायकों का अलग अलग समूप कई बार कह चुका है कि मंत्री हमारी नहीं सुनते, फोन नहीं उठाते, छेतर की जनता से जुड़े विभागिया जरूरतों पर ध्यान नहीं देते मंत्रियों के कामकाज के तरीके से इलाके में हमारी भजियत होती है कि अगर तुम्हारी ही पाटी के मंत्री तुम्हारी नहीं सुनता तो किस बात के जन परतिनीदी हो अंबा, दीपिका, पुल्निमा, इर्फान, नमन, राजेश, उमा शंकर ना जाने कौनकन राची और दिली दर्बार में कि मंत्रियों के दर्बार में हमारी सुनवाई सुनुशित करा दीजिये लेकिन आला कमान यही बोला सब बतवा बूझ गयनी लेकिन खुटवा ओजेगालब देखिए, लोगसभा चुनाओं से ठीक पहले जब सभी पार्टी अपना-पना कुनवा समेटने में लगे रखती है कॉंग्रेस ने तृत्व की हट धर्मिता से सब विखरने में लगा है वो सब छोड़िये, पिछले चार साल में कॉंग्रेस कोटे के दुलारे मंत्रियों ने क्या और कितना काम किया है उस पर जनता के प्रती जवाब देही की बात को परे रखते हैं क्योंकि उनके साथी विधायकों की शिकायती काफी है आला मैसा है कि मंत्रियों की कारिशैली से तंग आचुके विधायकों को प्रभारी के नाम मांगबत्र सौपना पड़ा है लिखा है कि हुजूर पिछले चार साल में हमारा एक भी फोन कॉल आपके दुलारे मंत्रियों ने नहीं उठाया मिले तो सीधे मुँ बात नहीं की कुछ मांगा तो दुद्कार दिया इसलिए हे प्रभू हम ये मांग पत्र सौप दे रहे हैं आप ही महानुभवों तक हमारी बात पहुचा दीजिए क्योंकि उनके दर्बार में हमारी एंट्री नहीं है आपको पता है शपत गरहन शमारों में हिस्सा लेने से इन 12 विधायकों ने जाने से भी इंकार कर दिया था मीडिया में तो नहीं कहेंगे लेकिन सच्चाई यही है कि प्रभारी के हाथ गोड़ जोड़ने पर राजी हुए हैं दरसल एन मौके पर विधायक शपत गरहन में नहीं जाने पर अल गए तो प्रभारी और अध्यक्ष को कहना पड़ा हे मानस के राजहन्स हमरे इज़त बचा लो लाज रख लो वैसे ही देश भर में भट्टा पिटी है और बेज़ती ना कराओ कभी कभी ऐसा नहीं लगता कि कॉंग्रेस का हाल उस कबीले जैसा हो गया है जो और तेज रोशनी के फेर में अपना ही आश्याना फोग डालता है पैर में कुलहारी मारना को यदि एक शब में कहना हो तो कॉंग्रेस भी कह सकते हैं नहीं मतलब ऐसी भी क्या मजबूरी है ज उनके साथ ही विधायक और बाकी जानकारों को तो नहीं लगता आप ही बता दीजिये कि आपको क्या लगता है झालता है झालता है